ये वीडियो मल्टीपर्पज़ वीडियो होने वाला है। ये वीडियो आपको प्रोवाइड करेगा Public Administration ऑप्शनल में जो इंसाइट्स हैं with respect to UPSC CivilServicesExam 2022। तो ये मल्टीपर्पज़ वीडियो इसलिए है क्योंकि जो लोग Public Administration ऑप्शनल चूज़ कर चुके हैं as an optional for their UPSC CSE journey, तो उनके लिए ये एक मोटिवेशनल पोस्ट होगा कि कैसे उनका ऑप्शनल जो है वो ऐसा नहीं है कि बहुत बुरा परफॉर्म कर रहा है या, अ, पीएसआईआर और बाकी ज्योग्राफी से, अ, नीचे है या यहाँ नंबर नहीं आ रहे, ऐसा कुछ नहीं है। ये इससे आपको पता चलेगा। और बाकी जो लोग ऑप्शनल अभी डिसाइड करने वाले हैं उनको एक इन्फॉर्मेशन देगा ये वीडियो के Public Administration अगर वो लेते हैं तो छोटे सिलेबस के साथ यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्कोर जो है वो कैसा चल रहा है। अल्टीमेटली इट्स ऑल अबाउट कि आपका इंटरेस्ट किस में है और वो सारी चीज़ें। But yes, we are going to discuss the, uh, toppers of CSE 2022, ठीक है। और यहाँ पर एक जो बात है, किसी एक स्पेसिफिक कोचिंग के बारे में हम बात नहीं कर रहे कि एक कोचिंग से कितने टॉपर निकले, उस कोचिंग से कितने टॉपर निकले, या हम ये भी नहीं कह रहे कि ये हमारे कोचिंग से टॉपर निकले या इस इंस्टीट्यूट या यूट्यूब चैनल से टॉपर निकले। We are from PubAd, PubAd side, ठीक है। तो जैसे थ्री इडियट्स में होता है कि हम साइंस की तरफ से हैं, हम Public Administration की तरफ से हैं। तो जो भी इस स्पेसिफिक सब्जेक्ट के अंदर Performance रही है एस्पिरेंट्स की, उनके मार्क्स और बाकी सारी डिटेल्स ए आई आर जो है वो यहाँ लिखी हुई है। So you can consider it. And जो ये डेटा का जो इन्फॉर्मेशन सोर्स है वो सारे एस्पिरेंट्स हैं जो pubadpedia Telegram Channel पर जुड़े हुए हैं, जिन्होंने अलग-अलग, अ, जगहों से ये इन्फॉर्मेशन हमको यहाँ पर प्रोवाइड की है। और मैंने इसको सब कंपाइल किया था मई 23 को, ये आप देख सकते हो रिजल्ट के जस्ट बाद इसका कंपाइलेशन शुरू कर दिया था। तो ए I R 31 जो है आप ये पढ़ सकते हो, इस यहाँ पे कुछ ऐसा नहीं है जो मैं यहाँ पे अलग से समझाऊं। You can just pause the video and you can read कि भाई ऑल इंडिया रैंक कितनी है। ये सारे वो बच्चे हैं जिनका ऑप्शनल Public Administration था CivilServicesExam 2022 के अंदर, ठीक है। तो ऑल इंडिया रैंक है, प्रियांशा गर्ग नाम है, और फिर मार्क्स हैं 292 इन Public Administration. तो इस तरीके से है। फिर ए I R 139, और आप क्या देख सकते हो यहाँ पे अलग-अलग ए I R हैं और नाइन टू नाइन्टी प्लस स्कोर जो है वो आया है। 300 नंबर के आसपास जो भी स्कोर है वो एक अच्छा स्कोर है। 250 is something जहाँ पर थोड़ा लगता है कि नंबर कम आए हैं। 280, 90 ये डिसेंट स्कोर है, क्योंकि इसके बाद आप और सब्जेक्ट्स में अगर अच्छा कर रहे हो तो you can get the rank easily. तो 300 के आसपास सारे, अ, नंबर आप देख सकते हो, 294 भी है, 293 भी है यहाँ पे, ठीक है, 288, 290, 245 तक आए हुए हैं। So you can read it. और इस तरीके से अलग-अलग रैंक्स हैं। और अगर टॉप स्कोरर देखोगे तो जो लोग नहीं भी यहाँ पे देखो जो सबसे ज़्यादा नंबर हैं वो सिलेक्ट नहीं हो पाए हैं, 302 not recommended, क्योंकि और सब्जेक्ट्स में कहीं ना कहीं नंबर कम आए होंगे या और भी जो Performance है वो मेजर करने में नुकसान हो गया। बट 302, 302 is something that is there. And You need to take the lesson from this as well. ये इस साल का ट्रेंड नहीं है, ये ट्रेंड पहले भी चल रहा है कि Public Administration में अगर कोई बहुत अच्छे नंबर लेके आता है 300 प्लस, तो ऐसे पहले भी केसेस आए हुए हैं। I am unable to recall the exact year, लेकिन ऐसे पहले भी केसेस हैं कि क्योंकि PubAd इतना ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लेता है इंसान को कि दूसरे सब्जेक्ट्स में वो कहीं ना कहीं कंप्रोमाइज़ हो जाता है। तो यहाँ से ये भी लेसन लेना है कि जब भी आप तैयारी करें just try to balance the things, ठीक है। तो जैसे जीएस के अंदर होता है कि हिस्ट्री, ज्योग्राफी और polity, economy, environment, science and tech और बाकी सारे सब्जेक्ट्स जो हैं उनमें बराबर फोकस देना पड़ता है, आपको हर जगह एवरेज बनना पड़ेगा, कहीं पे बहुत ज़्यादा होशियार बनने की ज़रूरत नहीं पड़ती है क्योंकि जनरलिस्ट एग्जाम है यूपीएससी का। तो इसी वजह से same applies on the Public Administration, ज़्यादा नंबर लाना भी रिस्की हो जाता है। अच्छे भी होते हैं, 335 भी आए हुए हैं PubAd में, but yes this is what you need to understand and आपको वो चीज़ बैलेंस रखते हुए चलना है। इसके अलावा pubadpedia का ये इन्फॉर्मेशन आप देख सकते हो एंड यहाँ पे बहुत सारे आपको इनिशिएटिव देखने को मिलते हैं, जैसे डेली आंसर राइटिंग इनिशिएटिव अभी चल रहा है जहाँ पे मैं डेली 2-3 क्वेश्चन पोस्ट कर रहा हूँ और ये प्रॉपर शेड्यूल में है, ठीक है। तो आप शेड्यूल देख सकते हो, पूरा 3 महीने का यहाँ पे शेड्यूल पोस्ट किया गया है। And apart from that you can watch the another initiative जहाँ पर हम डेली बेसिस पर जो स्पेसिफिक द हिंदू और द इंडियन एक्सप्रेस के आर्टिकल्स हैं उसको यहाँ पे शेयर किया जाता है और जो हाईलाइट कर दिया जाता है जो रेलिवेंट पोर्शन है। तो एक हो गया डेली आंसर राइटिंग का इनिशिएटिव। इस इनिशिएटिव में जो आपके मॉडल आंसर्स हैं वो भी प्रोवाइड किए जाते हैं डेली। ये न्यूज़पेपर की जो रेलिवेंसी है, जो अलग-अलग रेलिवेंस है कि भाई पॉलिसी में इस स्कीम को कन्वर्जेंस में यूज़ कर सकते हो या ऑर्गेनाइजेशन में इंटर मिनिस्टीरियल कमेटी के बारे में बात है, ये सारी चीज़ें हैं। और इसका एक और नेक्स्ट लेवल होता है pubadpedia मैगजीन, जहाँ पर इसको अलग से ले जाके जो आपने, अगर आप इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं you can watch those video जहाँ पर PubAd के इन आर्टिकल्स को ही नेक्स्ट लेवल पर, प्रो लेवल पर पहुंचाते हुए इंटरलिंक किया जाता है अलग-अलग थियरीज और थिंकर्स ऑफ Public Administration से। इसके अलावा ये मैगजीन वाला इनिशिएटिव हो गया, तो थर्ड इनिशिएटिव इज दिस। और यहाँ पे आप देखोगे जैसे ये डे 1 का जो आंसर है, तो ये इनिशिएटिव अभी का नहीं है, 2019 में भी ये इनिशिएटिव लॉन्च किया गया था, जहाँ पर ए आई आर 17 आप देख सकते हो, उन्होंने इसी इनिशिएटिव में आंसर राइटिंग की थी। तो अभी मैं क्या कर रहा हूँ, वो आंसर्स को उसी इनिशिएटिव एक तरीके से क्वेश्चन को रिफ्रेम वगैरह, अ, जहाँ हो रहा है वहाँ किया जा रहा है। अदरवाइज क्योंकि ये पी वाई क्यूज़ हैं और टॉपर्स के पी वाई क्यूज़ नहीं मिलते हैं मार्केट में, टॉपर्स के मॉक मिलते हैं कि भाई उन्होंने जो मॉक टेस्ट दिए हैं, मॉक एग्जाम्स दिए हैं, वो कोचिंग वाले डाल देते हैं। पी वाई क्यू क्योंकि पर्सनल बेसिस पर टॉपर लिखते हैं वो नहीं मिलते हैं मार्केट में, क्योंकि वो उनके पर्सनल, अ, डिस्क्रिप्शन पर होता है। बट क्योंकि 2019 में ए आई आर 17 जो 2021 की हैं महक जैन, उन्होंने वो इनिशिएटिव ज्वाइन किया था। ये जो इनिशिएटिव भी आप साइड में देख पा रहे होगे, ये जो लिखा हुआ है pubadpedia 2020 आंसर राइटिंग इनिशिएटिव, इसके अंदर बहुत सारे लोग आंसर्स पोस्ट करते थे। तो इनमें one of the, one of them was this A I R seventeen. तो उनके जो आंसर्स हैं वो यहाँ पर मेरे पास इसी ग्रुप में पहले से हैं, जो यहाँ पे थोड़े से बच्चे हैं ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी एट, क्योंकि सारे आंसर्स को मैं ऑडियो नोट भेज के इवेल्युएट करता था। तो क्योंकि इतना ज़्यादा यहाँ पे इंटरे वो क्योंकि डेली बेसिस पे तीन क्वेश्चन पोस्ट करना, उसके बाद उसमें सबके आंसर्स जो लोग भेज रहे हैं उसको आ, बोल के बताना कि आप इंट्रो में ये करो, बॉडी में ये करो, कंक्लूजन में ये कीजिए, इस तरीके से लिंक कीजिए और ये थिंकर भी इनकॉर्पोरेट कीजिए, ये सब करने में क्या होता था कि ज़्यादा लोड नहीं ले सकते थे कि सौ लोग आ गए और फिर सौ लोग ने मैं से मान लो सौ लोग ने आंसर लिख दिए, वो भी डेली बेसिस पे, और फिर सबको मैं ऑडियो भेज पाँच पाँच मिनट का भी भेजूँ तो फिर पूरा दिन इसमें चला जाएगा। सो that's why ये जब इनिशिएटिव लॉन्च किया था तो काफ़ी एक तो अफोर्डेबल फ़ी थी, और क्योंकि ये pubadpedia की पूरी फैमिली है तो बहुत सारे लोग इसमें आना चाह रहे थे, तो उसको तुरंत रोका गया था जैसे ही थर्टी के आसपास पहुंचा था आंकड़ा कि नहीं, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता। तो one of them was A I R seventeen, so now A I R seventeen है। ऐसे ही pubadpedia के और सारे इनिशिएटिव है, जैसे हिंदी मीडियम के लिए अलग से चैनल बना रखा है ताकि हिंदी मीडियम वालों को ये ना लगे कि भाई कहीं गाइडेंस नहीं है। ऐसे ही ट्वेंटी ट्वेंटी के एंड में जब एग्जाम प्री के बाद हमने तपस्या लॉन्च किया था, जहाँ पर जो मेंस के एस्पिरेंट्स थे उनकी आंसर राइटिंग हुई थी। एंड अपार्ट फ्रॉम that एक इनिशिएटिव ट्वेंटी ट्वेंटी वन में था लिंकिंग पिन मॉडल। यहाँ पे एक अलग तरीके की आईपीएल की तरह फ्रेंचाइज बना के आठ जो सीनियर प्लेयर हैं उनको, अ, उनको असाइन किया गया था, एलोकेट किया गया था अलग अलग टॉपर्स, अलग अलग जो फ्रेशर्स हैं उनको। तो इस तरीके से एक बनाया गया था, एक मॉडल बनाया गया था, जैसे लिंकिंग पिन मॉडल है, वहाँ पे आंसर राइटिंग इनिशिएटिव हुई थी। तो यहाँ पर भी बहुत सारे अच्छे स्टूडेंट्स जो इंटरव्यू स्टेज पर गए हैं, वो सारी एक कम्युनिटी है और इस तरीके से चीज़ें हैं। और ये भी फ्री इनिशिएटिव था। ये जो ऊपर जो ट्वेंटी ट्वेंटी आंसर राइटिंग है ये थोड़ा सा नॉमिनल फी थी, बट ये लिंकिंग पिन वाला फ्री इनिशिएटिव था। इसके अलावा पॉडकास्ट वगैरह ये ऐसे ही बना रखा है channel, but yes you need to understand. और ये जो तपस्या और ये इनिशिएटिव है you you will get to know. Even आप मैगजीन देखोगे तो जो करंटली I R T S officers हैं, I R S officer हैं, हिमाचल कैडर में आई ए एस ऑफिसर्स हैं, तो हर कोई कहीं ना कहीं सेटल्ड है और सारे लोग Public Administration के हैं। तो ultimately it's a motivation post कि Public Administration में जो लोग पढ़ाई करते हैं, अच्छे से तैयारी करते हैं, बाद में भी वो एक अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर बनते हैं। और ultimately it's all about the post के जहाँ पर आप ये समझ पाओगे कि जो बुचरिंग है वो नहीं हुई है, स्लॉटरिंग नहीं हुई है ऑप्शनल में। ये पोस्ट मेरा डालने का कोई यहाँ पे मकसद नहीं था क्योंकि प्री के थोड़े दिन पहले की ये बात है, लेकिन क्योंकि ग्रुप में लोग बोलने लगे कि पबएड में तो कोई टॉपर दिख ही नहीं रहा, एक ही दो टॉपर हैं, पक्का इस बार बुचरिंग हो गई है, पक्का इस बार नंबर नहीं आ रहे हैं, तो उस वजह से फिर मैंने यहाँ पर ये पोस्ट डाली थी कि भाई बताओ अब। और यहाँ पे इन्हीं जो एस्पिरेंट्स हैं उन्हीं के हवाले वतन साथियों कर दिया था और लिख दी यहाँ पे स्टार्टिंग में ये सिर्फ एक नाम था कि भाई एक रैंक ये है और सेकंड नंबर पे लिख दिया था God knows we are counting, है ना। और उसके बाद you will you will surprise to know कि धीरे धीरे यहाँ पर 44 कमेंट्स आए और ये जो स्टार्टिंग में ये इमोजी जो है ये सैडनेस वाला ये सबसे ज़्यादा था और उसके बाद ये जो थम्स अप वाला है ये सबसे ज़्यादा हो गया। So this is all you need to feel कि जब आप ऑप्शनल पढ़ रहे हो, आपके आसपास एक पब एड की कम्युनिटी है, वो फिर मोटिवेट हो जाते हैं, फिर अपने आप कमेंट आने लगे कि I was thinking to change the optional, लेकिन क्योंकि वो इन्फॉर्मेशन फिर पता चली और ये लिस्ट बढ़ती चली गई बढ़ती चली गई, मार्क्स पता चलने लगे, फिर पता चला टू नाइन्टीज़ में आ रहे हैं, फिर धीरे धीरे लोग मोटिवेट हो गए। तो इस तरीके से आप कम्युनिटी ये ज्वाइन कर सकते हो फॉर द मोटिवेशन, क्योंकि मोटिवेशन जैसे आप डेली नहाते हो धोते हो एंड जैसे आप डेली, अ, और सारी चीज़ें करते हो, वैसे ही daily motivation you can take from the community of PubAd aspirants. Okay, so this is it. Thank you so much and I hope this video will help you. तो आप इस Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हो for the daily updates and for the answer writing and for the magazine as well. बाकी यूट्यूब चैनल पर आप देख सकते हो पुराने जो मैगजीन के, अ, समरी और कंपाइलेशन वगैरह अवेलेबल कराए गए हैं Public Administration Optional में। अगर आप Public Administration Optional Current Affairs इतना सर्च करोगे you will get this channel only, तो आप इसका फायदा उठा सकते हो। This is it, thank you so much.